नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे कहानी लेखन। कहानी का विषय है जैसे को तैसा, या फिर आपके प्रश्न पत्र में पूछा जा सकता है कि इन चित्रों को देखकर कहानी लिखिए, या फिर आपको कुछ शब्द दे दिए जाएँगे, उन शब्दों को जोड़कर आपको क्या बनाना है, कहानी बनाना है। इनसे संबंधित प्रश्न मध्य प्रदेश की बोर्ड व लोकल परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, इसलिए आपको ये वीडियो ध्यानपूर्वक देखना चाहिए। तो कहानी का विषय क्या है, जैसे को तैसा। किसी जंगल में एक सारस और एक लोमड़ी रहते थे। दोनों अच्छे मित्र थे। एक दिन लोमड़ी ने सारस को अपने घर पर खाने का निमंत्रण दिया। जब सारस लोमड़ी के घर दावत खाने पहुँचा तो लोमड़ी ने उसे खाने के लिए एक थाली में खीर परोसी। दोनों साथ साथ खीर खाने लगे। लोमड़ी थाली की सारी खीर खा गई, ठीक है ना। किंतु सारस लंबी चोंच होने के कारण कुछ दाने ही खा पाया। ये इस प्रकार वह भूखा रह गया। सारस लोमड़ी की चतुराई भांप गया था, यानी कि इसने मुझे मूर्ख बनाया है। सारस ने लोमड़ी को सबक सिखाने का विचार किया। एक दिन सारस ने लोमड़ी को अपने घर पर खाने की दावत दी। उसने सुराही में खीर परोसी। लंबी चोंच होने के कारण सारस ने सारी खीर खा ली और लोमड़ी भूखी रह गई। सारी बात समझकर लोमड़ी ने सारस से क्षमा मांगी। इस पर प्रसन्न होकर सारस ने लोमड़ी को थाली में खाने के लिए खीर दी। यानी कि आया समझ में, यानी जैसे को तैसा, यानी कि लोमड़ी ने थाली में खीर परोसी थी तो सारस ने कहा में परोस दी, सुराही में। तो लोमड़ी सुराही में कैसे घुस पाती। इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है? हमें मित्र से कभी कपट नहीं करना चाहिए। जो हमारे पक्के मित्र होते हैं ना, उनसे कभी हमें छल कपट नहीं करना चाहिए। तो कहानी हमेशा कब लिखी, कौन सी बातों की लिखी जाती है? बीती बातों के ऊपर कहानी लिखी जाती है। धन्यवाद दोस्तों।